Welcome to the YouTube channel graphically. जैसा कि हम लोग mixture और alligation का क्वेश्चन कर रहे थे, तो हमने देखिए पहला क्वेश्चन किया आपके सिंपल टाइप के जो क्वेश्चन बनते हैं कि दो चीज़ों को मिक्स किया जा रहा है, कोई एक एवरेज उसकी वैल्यू है, तो हमें बताना है किस रेशियो में मिक्स किया गया था। हमने पहले बारे में ये सीखा। फिर दूसरे बारे में हमने पता किया कि जैसे आपसे कहा जाता है कि एक कोई फिक्स क्वांटिटी मतलब मिल्क है, मिल्क में से आप कुछ लीटर जो है मिल्क निकाल दे रहे हैं और उसके यहाँ पानी डाल दे रहे हैं, फिर यही प्रोसेस जो दो तीन बार रिपीट करते हैं। तो उसका देखिए जो हमारे पास फार्मूला बना था, जो आपकी मिल्क की क्वांटिटी का फार्मूला होता था, वो था जो टोटल मिल्क की क्वांटिटी है एक्स और one minus y by x की पावर एन, जितने टाइम्स आप ये प्रोसेस रिपीट कर रहे हैं। तो ये कुछ इस तरह का फार्मूला था। तो आज का देखिए आपका जो इसमें लेक्चर होगा, इसमें हम लोग पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप्स के जो आपके mixture और alligation के क्वेश्चन हैं उनको कैसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिए आज वाला जो आपका क्वेश्चन है इसमें ये होगा कि आप आपके पास जो है मतलब दो मिक्सचर्स हैं, दोनों मिक्सचर्स में मतलब कि रेशियो में उनके पास जो है, जैसे मान लीजिए एक सोल्यूशन है आपके पास और एक सोल्यूशन बी है, एक सोल्यूशन ए है, एक सोल्यूशन बी है, और इसमें जो है सोल्यूशन में मान लीजिए मिल्क और वाटर ही है, इसमें कुछ रेशियो दिया गया है आपको और इसमें कुछ रेशियो दिया गया है। अब इन दोनों को अगर मिक्स किया जा रहा है तो उसके बाद जो है जो आपका रिजल्टेंट रेशियो बन जाएगा इन दोनों के बीच का, वो क्या होगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पर मिल्क और वाटर का रेशियो एक्स रेशियो वाई है, यहाँ पर मिल्क और वाटर का रेशियो ए रेशियो बी है। जब दोनों कंटेनर्स के सोल्यूशंस को मिक्स कर दिया जाता है तो जो आपका लास्ट में जो बचता है सोल्यूशन उसमें क्या रेशियो होता है मिल्क और वाटर के बीच। तो देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, टू कंटेनर्स है milk and water in the ratio of two ratio one and three ratio one, मतलब यहाँ पर देखिए टू रेशियो वन है एक सोल्यूशन में पानी और मिल्क, और एक है आपका थ्री रेशियो वन, ये आपका मिल्क का रेशियो मतलब मिल्क इतना तीन यूनिट है और आपका जो पानी है ये वन यूनिट है। अब यहाँ पर देखिए इन दोनों कंटेनर्स को जो है एक बिगर कंटेनर में खाली किया जा रहा है, मतलब एक बिगर कंटेनर में मिक्स किया जा रहा है। तो बताना है हमें कि बिगर कंटेनर में मिल्क और वाटर का रेशियो क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए क्या है आपसे कहा गया है, जो दोनों कंटेनर्स हैं, यहाँ पर एक चीज़ आपको ये भी याद रखना है कि जो दोनों कंटेनर्स हैं उनकी जो कैपेसिटी है वो सेम है। जैसे मान लीजिए एक कंटेनर में अगर पाँच लीटर पानी आता है, पाँच लीटर सोल्यूशन आता है, तो दूसरे कंटेनर में भी पाँच लीटर सोल्यूशन आएगा। तो यहाँ पर देखिए अगर हम इसकी बात करें आपके, यहाँ पर अगर हम मिल्क की बात करें, मान लीजिए जो आपका कंटेनर ए है और ये कुछ कंटेनर बी है, तो कंटेनर ए की जो जो मतलब कैपेसिटी है वो मान लीजिए कुछ जेड लीटर्स है, कंटेनर बी की कैपेसिटी भी जेड लीटर है। तो अब आप यहाँ पर देखो, अगर हम बात करें कि यहाँ पर मिल्क कितना है तो वो कितना हो जाएगा टू बाई थ्री जेड, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, मतलब टू बाई थ्री रेशियो में अगर आप बात करें जैसे टू बाई रेशियो में यहाँ पर टोटल जो है आपका टू बाई रेशियो वन में आपका मिल्क और वाटर का रेशियो, तो अगर मिल्क की बात करें इसमें मिल्क कितना है तो टोटल क्वांटिटी का टू बाई थ्री टाइम्स है, ओके। और अगर हम पानी की बात करेंगे तो वन बाई टू है। तो यहाँ पर पहले आप यहाँ पर मिल्क का निकाल लो क्वांटिटी क्या क्या है, और यहाँ पर देखो आप मिल्क की क्वांटिटी क्या हो जाएगी, यहाँ पर मिल्क की क्वांटिटी हो जाएगी थ्री बाई फोर जेड, ठीक। ये तो हो गई आपकी मिल्क की क्वांटिटी।
कंटेनर ए में और ये कंटेनर बी में मिल्क की क्वांटिटी। अब अगर वाटर की क्वांटिटी की बात करो आप तो ये कितना हो जाएगा, one by three into Z. अब अगर आप देखो दोनों को अगर ऐड कर दो तो जेड आ गया, मतलब टोटल जो कंटेनर की कैपेसिटी है वो है जेड। सेम एज यहाँ पर अगर हम वाटर की क्वांटिटी निकालना चाहें तो ये हो जाएगा वन बाई फोर इंटू में जेड। अब देखो आप यहाँ पर जो है आपका मिल्क इतना है और यहाँ पर मिल्क इतना है। आज आप दोनों को मिला देंगे तो टोटल मिल्क की क्वांटिटी कितना हो गई, two by three plus three by four, और आप चाहे तो जेड बाहर ले लीजिए। ये तो हो गई मिल्क की क्वांटिटी। अब अगर आप वाटर की क्वांटिटी देखो तो वाटर की क्वांटिटी कितना है, वन बाई थ्री जेड और वन बाई फोर जेड। तो यहाँ से भी आप बाहर जेड ले लो तो जेड से जेड देखिए कैंसिल आउट हो गया और रेशियो आपको मिल्क और वाटर का मिल जाएगा फाइनल वाले सोल्यूशन में। मिल्क और वाटर के रेशियो का सोल्यूशन मिल गया आपको, मिल्क और वाटर के सोल्यूशन का रेशियो मिल गया आपको। यहाँ पर हो गया, इसको सॉल्व किया जाए तो ये आ जाएगा आपका आठ और नौ सत्रह, सत्रह बटे बारह, और नीचे भी आपका बारह ही बनेगा और यहाँ से हो जाएगा सेवन। तो यहाँ पर देखिए मिल्क और वाटर के जो आपका रेशियो बनेगा लास्ट वाले सोल्यूशन में वो हो जाएगा सेवनटीन बाई सेवन। अब देखिए यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात और भी है, जैसे आपसे पूछा तो गया है कि मिल्क और इस क्वेश्चन में कि मिल्क और वाटर का रेशियो बताइए सेवनटीन बाई सेवन। कई बार क्या होता है क्वेश्चन आप लगाते हैं पूरा है तो आप डायरेक्टली तो मिल्क और वाटर का ही यहाँ पर रेशियो निकालेंगे, क्योंकि जो पहले से आपको रेशियो दिया गया मिल्क और वाटर का है, यहाँ पर भी मिल्क और वाटर का है, तो यहाँ पर भी आप मिल्क और वाटर का ही निकालते हो, एक जनरल सा आपकी मेंटालिटी बनी होती है। बट कई बार क्वेश्चन जस्ट लास्ट पे आपको चेंज करके दे देता है, क्या कह देता है, वाटर और मिल्क का रेशियो बताइए। तो वहाँ पर बिल्कुल आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें, फिर उसके बाद ध्यान दिए कि आपको आंसर निकालना क्या है। तो अगर आपको वाटर और मिल्क का रेशियो पूछा जाए तो वो सेवन बाई सेवनटीन हो जाएगा। तो पहले क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना है, फिर उसके बाद हमें उसका आंसर देना है। कई बार लास्ट के जो टर्म्स होते हैं उसमें क्वेश्चन की जो आपके आंसर की वैल्यू होती है वो चेंज कर देते हैं कि आपको आंसर ये बताना था। अब देखिए आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा एक दूसरे टाइप का है। फिर इसमें देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, Jagat Ram milk seller है certain quantity of milk to sell, in what ratio he should mix water to gain five percent by selling the mixture at cost price. यहाँ पे जगत राम एक दूध बेचने वाला है जो कि जो मिल्क है उसको कॉस्ट प्राइस पे बेचता है। मान लीजिए वो मिल्क कहीं से खरीदता है और मिल्क अपना कॉस्ट प्राइस पे बेच देता है। अब आपसे कहा यह जा रहा है कि अगर जगत राम को पाँच परसेंट का प्रॉफिट करना हो तो उसको पानी में, मतलब कितना दूध में पानी मिलाना चाहिए, पाँच परसेंट को आपका प्रॉफिट चाहिए। तो देखिए जितना आप पानी मिलाएंगे उतना आपका प्रॉफिट होगा। मतलब मान लीजिए अगर सौ लीटर आपका दूध है तो आप उसमें अगर पाँच लीटर पानी मिला दूँ तो आपका पाँच परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा। तो बस यही आपके वाटर और मिल्क का रेशियो हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखो वाटर आपका पाँच लीटर है और सौ लीटर आपका है मिल्क है। तो यहाँ पर अगर आप देखो इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा वन बाई ट्वेंटी। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि जो वाटर और मिल्क का रेशियो है, मतलब अगर बीस यूनिट मिल्क है तो वन यूनिट जो है इसमें पानी है।
तो ये आ गया वाटर और मिल्क का रेशियो। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, आप देखे होंगे अभी तक जितने भी क्वेश्चन हम करते थे उसमें दो चीज़ों को मिक्स किया जाता था, बट यहाँ पर जो क्वेश्चन है आपके सामने इसमें हमने तीन चीज़ों को मिक्स किया है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तीन टाइप के चावल हैं आपके पास। चार सौ अस्सी रुपये कुंटल का एक चावल है, एक पाँच सौ छिहत्तर रुपये पर क्विंटल का चावल है, और एक जो है आपका ये है छः सौ छियानवे रुपये पर क्विंटल। एक है चार सौ अस्सी में और एक है पाँच सौ छिहत्तर में और एक है छः सौ छियानवे रुपये पर क्विंटल। रुपीज़ पर क्विंटल का रेट दिया गया है ये, रुपीज़ पर क्विंटल, ये भी रुपीज़ पर क्विंटल। मतलब एक क्विंटल गेहूं का दाम जो है, एक क्विंटल चावल का दाम जो है वो छिया छः सौ छियानवे, एक है आपका पाँच सौ छिहत्तर का और एक है चार सौ अस्सी। अब आपसे कहा जा रहा है कि इन सभी चावलों को किन रेशियो में मिलाया जाए कि जो रिजल्टेंट का जो mixture जो आपका बन रहा है उसकी वैल्यू जो हो वो हो पाँच सौ चौंसठ रुपीज़ पर क्विंटल। तो देखिए इसके लिए क्या करेंगे, पहले तो देखिए इन दोनों में आप alligation वाला रूल लगाओगे, मतलब यहाँ पर लिखो आप पाँच सौ चौंसठ और यहाँ पर लिखो पाँच सौ चौंसठ, इसका और इसका रेशियो देखिए आपको मिल जाएगा। यहाँ से आपको क्या रेशियो मिलेगा, पाँच सौ चौंसठ में से आप छः सौ छियानवे, छः सौ छियानवे से पाँच पाँच सौ चौंसठ घटाएंगे कितना जाएगा, छः में से चार गए दो, नौ में से छः गए तीन और छः में से पाँच गए एक, एक सौ बत्तीस आया। और यहाँ पर आप देखोगे क्या आ जाएगा, यहाँ पर आप देखो छः में से चार गए दो, सात में से छः गए एक। और सेम एज यहाँ पर करते हैं, यहाँ पर हमने किया आ गया आपका सोलह में से, यहाँ पर देखिए आपका यहाँ पर भी रेशियो बनेगा बारह का, और यहाँ पर भी रेशियो बनेगा आपका कुछ दस में से चार गए छः, सॉरी चार के चार आ गए आपके, और सोलह में से आठ गए आठ, ये आपका चौरासी बचा। अब देखिए मान लीजिए आपका चा, चावल ए है, चावल बी है और चावल सी है। अब देखिए आपको रेशियो किसका किसका पता चला, आपको ए रेशियो बी पता चल गया, ये कितना है बारह रेशियो चौरासी, और आपको बी रेशियो सी पता चल गया, बी रेशियो सी ये कितना है एक सौ बत्तीस बटे में बारह। अब पहले देखिए इसको तो पहले थोड़ा सा नॉर्मल कर लेते हैं, मतलब और इसमें से अगर कुछ टर्म्स कट रहे हैं तो उनको काट लेते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखो ये आपका छः से कट जाएगा और ये भी आपका छः से कट जाएगा, छः दूना बारह हो गया, और यहाँ पर आप देखो छः कम छः और बचा चौबीस, छः चौक चौबीस। तो अब इसका अगर आप एकदम एग्जैक्ट रेशियो देखें तो वो हो जाएगा और भी आपका सिंप्लीफाई होकर वन रेशियो सेवन हो गया। सेम एज यहाँ पर कर लेते हैं, यहाँ पर आप देखिए ये बारह से आपका पूरा डिवाइड हो जाएगा और बारह यहाँ पर बचेगा एलेवन रेशियो वन, ठीक है। तो यहाँ पर आप फिर से देखो, यहाँ पर आ गया आपका ए रेशियो बी की जो वैल्यू है वो कुछ है वन, वन रेशियो सेवन, और बी रेशियो सी की जो वैल्यू है ये है एलेवन रेशियो वन। अब देखिए दो रेशियो को हमें इक्वल करना है, तो क्या करेंगे, पहले तो इसकी इसकी वैल्यू सेम कर देंगे। तो अगर यहाँ पर हम 11 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये भी सतहत्तर हो जाएगा, और यहाँ पर हम सेवन से मल्टीप्लाई कर दें तो ये भी सतहत्तर हो जाएगा। अब यहाँ पे पूरे में इलेवन से मल्टीप्लाई होगा तो ये होगा इलेवन और ये हो गया सतहत्तर और ये हो गया सात। तो अब देखिए आप, अगर ए बी और सी ये आपके पास तीन चावल थे, तीनों को आप इलेवन सेवेंटी सेवन और सेवन के रेशियो में अगर आप मिक्स करते हैं, मतलब चार सौ अस्सी वाले का आप इलेवन यूनिट, पाँच सौ छिहत्तर वाले का सतहत्तर यूनिट, छः सौ छियानवे वाले का सात यूनिट, तो इसका जो इफेक्टिव प्राइस आएगा, जो रिजल्टेंट का प्राइस आएगा, वो आएगा पाँच सौ चौंसठ रुपये पर क्विंटल। अब देखिए यहाँ पर आपको रेशियो पता चल गया। अब अगर आपको इसकी क्वांटिटी दी गई होती कि टोटल क्वांटिटी हम जितना मिला रहे हैं रिजल्टेंट क्वांटिटी, मतलब कुछ मान लीजिए छः हज़ार छः हज़ार क्विंटल बन रहा है या कुछ भी बन रहा है, तो उसके बाद आप सबके वैल्यू भी निकाल सकते थे कि ये इतना क्विंटल होगा, ये इतना क्विंटल होगा, ये इतना क्विंटल होगा। तो इस तरह से अगर आपके पास तीन दिए गए हों या चार दिए गए हों या और भी दिए गए हों तो आप उसका आंसर जो है फाइंड आउट कर सकते हैं। आप पेयर्स बना लेंगे दो दो के, फिर उसको सॉल्व कर लेंगे और देखिए आपका रेशियो बन जाएगा। तो आप रेशियो इस तरह से निकाल लेंगे, पहले इसको इक्वल कर लेंगे, जो एक टर्म होगा बीच वाला जो भी कॉमन होगा, ताकि दोनों में वो कॉमन हो जाए। तो इस तरह से आप इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जैसा आपने अभी एक इसके पहले क्वेश्चन पढ़ा हुआ है कि इसमें पूछना बताया गया था कि आपको पाँच परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो पानी में पानी कितना मिलाना चाहिए मिल्क में। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी बिल्कुल सेम इसी टाइप का है। In what proportion water be mixed with milk to gain twelve point five percent by selling it at cost price. मतलब आपको ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो आप जो है मिल्क और वाटर का रेशियो क्या रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या करना है हमें, यहाँ पर देखिए ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का आपको प्रॉफिट चाहिए तो ऑब्वियसली सी बात है अगर आप पानी जो है दूध जो है हंड्रेड लीटर ले रहे हैं तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव लीटर उसमें अगर आप पानी मिला दें तो आपका इतने का प्रॉफिट हो जाएगा। अब देखिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए अगर यहाँ पर दशमलव आप हटा दो तो कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस बटे वन थाउजेंड। अब इसको देखो पच्चीस से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, ये पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और पच्चीस इंटू फोर कितना होता है, हंड्रेड होता है, तो यहाँ पे फोर्टी आ गया। तो वन बाई एट मतलब जो आपका वाटर है और जो मिल्क है, अगर आप इसका रेशियो वन बाई एट का रखें तो आपका प्रॉफिट जो है वो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का होगा। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, the ratio in which man must mix rice at rupees ten point twenty rupees per K G and fourteen point forty rupees per K G so as to make a mixture of worth rupees twelve point sixty. देखिए बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, यहाँ पर आपको दिया गया है कि राइस है दो तरह के, एक मान लीजिए कोई ए है और एक आपका है बी है।
और आपको दिया गया है कि एक का प्राइस इतना है और एक का प्राइस आपका इतना है। तो ए वाले का प्राइस देखिए यहाँ पर दिया गया है ten point twenty rupees पर के जी और बी का दिया गया है fourteen point forty rupees पर के जी। अब इनको कहा गया है कि अगर इनको मिक्स कर देते हैं तो इसका जो इफेक्टिव प्राइस हो जाता है वो हो जाता है ट्वेल्व पॉइंट सिक्सटी। तो इतना प्राइस होने के लिए इसको किस रेशियो में मिलाना चाहिए, तो यहाँ पर देख लेते हैं इनको किस रेशियो में मिलाना चाहिए। पहले इसका इसका डिफरेंस देख लेते हैं, फिर उसके बाद जो है यहाँ पर इसका देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसको आप इसमें से घटाओगे तो यहाँ पर देखिए दशमलव हटा के हम लोग हटाते हैं, दोनों तरफ दशमलव सेम है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 144 में से 126 गया, मतलब 14 में से 6 गए 8 और 3 में से 2 गए 1। और यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर आप घटाओगे क्या आ जाएगा, एक सौ छब्बीस और यहाँ पर एक सौ दो है, तो छः में से दो गए चार और यहाँ पर दो के दो दो। दशमलव आप चाहे तो रखें या हटाएं, क्योंकि रेशियो में आपको निकालना है तो उसे भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है इस पर। तो अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये है वन पॉइंट एट और ये है टू पॉइंट फोर, या फिर अट्ठारह बटे चौबीस लिख सकते हो आप। मतलब ए की और बी की क्वांटिटी का रेशियो आ गया छः तो एक अट्ठारह और छः चौके चौबीस, तो यहाँ पर आ गया थ्री बाई फोर। तो थ्री बाई फोर का आपको रेशियो रखना है इनका इनका मतलब अगर ए है आपका थ्री यूनिट तो ये फोर, मतलब ये अगर तीन किलो है तो ये चार किलो होगा, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए देखने में बहुत लेंदी टाइप का लग रहा है बट ये है नहीं। अगर आप इसको बहुत आसान तरीके से देखना चाहते हैं तो वो भी आपका है एक मेथड, और अगर आप कैलकुलेशन के थ्रू करना चाहते हैं तो दोनों मेथड हैं। तो देखिए पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या है। In forty litre mixture of milk and water the ratio of milk to water is seven ratio one, मतलब कि एक फोर्टी लीटर के mixture का यहाँ पर है फोर्टी लीटर का आपका mixture है जिसमें मिल्क और वाटर का रेशियो दिया गया है सेवन रेशियो वन, और इसको आपको मिल इसमें इस वाले सोल्यूशन में आप कुछ मिल्क और वाटर का वो थ्री रेशियो वन हो जाए। तो यहाँ से आपको पूछा गया है कि आप वाटर की क्या क्वांटिटी मिलाएंगे कि आपका रेशियो सेवन रेशियो वन से थ्री रेशियो वन हो जाता है, चेंज हो जाता है। देखिए यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर देखिए मिल्क की क्वांटिटी में तो कोई चेंज नहीं होगा अगर आप पानी मिला रहे हैं केवल। तो यहाँ पर अगर सात है और यहाँ पर आपका तीन है, तो पहले तो देखिए दोनों रेशियो को आपको बराबर कर लेना है। तो क्या करेंगे, अगर इसमें हम तीन से मल्टीप्लाई कर दें और इसमें सात से मल्टीप्लाई कर दें, कितना हो जाएगा ये इक्कीस रेशियो सेवन, और ये हो जाएगा इक्कीस रेशियो, तो ये हो जाएगा आपका इक्कीस रेशियो सेवन, यहाँ पर आपका थ्री आएगा। तो अब आप देखो यहाँ पर आप वाटर की क्वांटिटी क्या इंक्रीज़ कर रहे हो, क्वांटिटी तो सेम है इक्कीस और इक्कीस, इक्कीस रेशियो इक्कीस रेशियो, और जो आपका वाटर है ये तीन से सात हो जा रहा है, मतलब चार, तो चार यूनिट जो है आप वाटर इसमें मिक्स करते हैं। अब यहाँ पर आप देखो इक्कीस और तीन चौबीस, टोटल जो आपका चौबीस यूनिट है, चौबीस यूनिट है आपके, चौबीस रेशियोज़ हैं, वो हैं चालीस लीटर के बराबर। तो अगर हम एक यूनिट की बात करें तो वो कितना होगा, चालीस बटे में चौबीस, या फिर आप इसको और सिंप्लीफाई कर लो तो हो जाएगा यहाँ पर दस हो जाएगा और यहाँ पर छः, या फिर आप इसको और भी सिंप्लीफाई करो फाइव बाई थ्री। अब देखो वन यूनिट जो है फाइव बाई थ्री लीटर्स के बराबर है, तो वाटर आप यहाँ पर फोर यूनिट ऐड कर रहे हो, मतलब आप जो है फोर इंटू वन यूनिट जो है आपका फाइव बाई थ्री लीटर के बराबर है, तो four unit five by three litre के बराबर है। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, और यहाँ नहीं, यहाँ पर देखिए आपको करना है तो यहाँ पर हो जाएगा बीस बटे तीन, बीस डिवाइड बाई थ्री, या फिर आप इसको इस तरह से लिखना चाहो तीन छः अट्ठारह और प्लस में two by three, six into two by six plus two by three, ये आ जाएगा आपका आंसर। अब देखिए ये तो आपका शॉर्टेस्ट मेथड हो गया, पहले आपको उस रेशियो को इक्वल कर लेना है जो कि जिसकी क्वांटिटी पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। अब देखिए अगर आप इसको डायरेक्ट देखना चाहते हैं कि हुआ कैसे, तो यहाँ पर आप देखो मान लो कि फोर्टी लीटर का मिल्क है, तो यहाँ पर मिल्क कितना रहा होगा, तो मिल्क कितना रहा होगा seven by eight into forty, तो आठ का पाँच से मल्टीप्लाई हुआ, यहाँ पे आ गया पैंतीस। मतलब फोर्टी लीटर वाला जो आपका सोल्यूशन था इसमें पैंतीस लीटर जो है मिल्क था और सेवन लीटर जो था पानी था। अब आप इसमें कुछ पानी और मिला दे रहे हैं ताकि जो रेशियो थ्री रेशियो वन हो जाए। तो यहाँ पर आप देखो पैंतीस लीटर तो पैंतीस लीटर ही है, ओके, और यहाँ पर आप कुछ पानी मिला दे रहे हैं, मतलब सेवन प्लस एक्स कर दिया आपने, ठीक है। अब इसका जो रेशियो आ गया मिल्क और वाटर का रेशियो ये है, और लास्ट वाले मिल्क वाले मिल्क और रेशियो का वाटर आपको दिया गया थ्री रेशियो वन, तो ये आपका इक्वेशन बन गया। अब इसमें से एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लें तो पता चल जाएगा कितना हमने मिल्क इसमें ऐड किया है। तो ये देखिए हो जाएगा, इसको सॉल्व कर लेते हैं, पैंतीस इक्वल्स टू इक्कीस और यहाँ पर आ गया थ्री एक्स। पैंतीस में से आपका इक्कीस जाएगा, कितना बचेगा, पाँच में से एक गए चार, तीन में से दो गए एक, फोर्टीन बाई थ्री। तो यहाँ पर देखिए आंसर में तो आपका कुछ इफेक्ट आ रहा है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपकी गलती हुई है, यहाँ पर पैंतीस लीटर है तो यहाँ पर आपका पाँच लीटर पानी होगा, मतलब ये फाइव प्लस एक्स हो गया। अब यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करोगे आ जाएगा फिफ्टीन प्लस थ्री एक्स आएगा, पैंतीस माइनस पंद्रह करेंगे आएगा ट्वेंटी बाई थ्री। तो देखिए आपके दोनों तरह के जो मेथड्स हैं वो आपके सामने हैं, आप रेशियो से तुरंत का तुरंत कर सकते हैं बस क्वेश्चन देख के। और अगर आपको फार्मूले से लगाना है तो आपके पास फार्मूला है कि मतलब आपका पहले था पैंतीस लीटर मिल्क था और आपने जो है पानी कुछ एक्स लीटर ऐड कर दिया, तो इसके बाद जो रेशियो बचा वो आ गया थ्री रेशियो वन। तो बस इसको सॉल्व कर लेना है, एक्स की वैल्यू आ जाएगी सिक्स प्लस में टू बाई थ्री। तो यहाँ तक देखिए हमने alligation और mixture पर बेस्ड डिफरेंट टाइप्स के वैरायटी के क्वेश्चंस कर लिए। अब इसके नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे किसी नेक्स्ट टॉपिक को, और अगर आपका इसके बाद भी कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आज का ये वीडियो यहाँ पर एंड करते हैं।